Hey guys, welcome. तो गाइज अगर आप अपना एक डिजिटल प्रोडक्ट ऑनलाइन सेल करना चाहते हो वो भी Blogger के ऊपर, तो ये वीडियो आप लोग के लिए है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने डिजिटल प्रोडक्ट्स को सेल कर सकते हो ऑनलाइन, वो भी Blogger के ऊपर। वर्डप्रेस के ऊपर कैसे हम अपना digital store बनाएं और कैसे हम अपने डिजिटल प्रोडक्ट सेल करें, ये वीडियोस तो आपको ढेर सारी मिल जाएंगी। बट, बट जब हम बात करते हैं Blogger के ऊपर अपने डिजिटल प्रोडक्ट्स को सेल करने के लिए तो आपको वीडियोस नहीं मिलेंगी। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे Blogger का यूज करते हुए कैसे अपने डिजिटल प्रोडक्ट्स ऑनलाइन सेल कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। जी हाँ गाइज, वर्डप्रेस के ऊपर सेल करने के लिए आपको डोमेन चाहिए और आपको होस्टिंग की ज़रूरत होती है, बट Blogger में ऐसा नहीं होता। आप बिल्कुल फ्री में आप डिजिटल प्रोडक्ट सेल कर सकते हो। तो अगर आप ये जानना चाहते हो और अगर आप अपना Blogger के ऊपर एक digital store बनाना चाहते हो तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक step by step फॉलो करें। इस वीडियो के एंड तक आपका एक स्टोर बनकर रेडी हो जाएगा। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। ओके गाइस, तो सबसे पहले आपको Blogger.com में लॉगिन कर लेना है। तो उसके बाद आपको एक न्यू टैब ओपन कर लेना है और आपको एक वेबसाइट के ऊपर जाना है जिसका नाम है gumroad.com, G U M R O A D dot com. आपको इस वाले वेबसाइट पे चले जाना है। तो गाइज इस वेबसाइट पे आ जाने के बाद मैं आपको बताऊं, इस वेबसाइट का यूज़ करके हम अपना स्टोर क्रिएट करने वाले हैं। जी हाँ, इस वेबसाइट की मदद से हम डिजिटल प्रोडक्ट्स को सेल करेंगे बिल्कुल फ्री। तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टार्ट सेलिंग है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको लॉगिन करने को बोल रहा है। आपका अकाउंट ऑब्वियसली नहीं होगा तो आपको यहाँ पर अपना अकाउंट बना लेना है। आप चाहो तो फेसबुक के थ्रू भी कनेक्ट कर सकते हो। तो चलिए अकाउंट बना लीजिए। अकाउंट बना लेने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो सेटअप योर न्यू होम। तो यहाँ पर आपको कुछ बेसिक से डिटेल्स देनी होंगी। यहाँ पर देखिए यूज़र नेम है डॉट, यहाँ पर देखिए gumroad.com है। तो यहाँ पर आपको अपने वेबसाइट का डोमेन नेम दे देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर से हाँ डोमेन नेम दे देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो ये मेरे ब्लॉग का डोमेन नेम है, तो वो दे दिया मैंने। और यहाँ पर आपको अपना नाम दे देना है। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो बायो है, तो यहाँ पर से आप अपना बायो दे सकते हो। तो अभी के लिए मैंने यहाँ पर सिर्फ हे गाइस लिखा है। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो फोटो है, यहाँ पर से आप अपनी प्रोफाइल पिक भी अपलोड कर सकते हो, बट अब मैं वो करूँगा नहीं। यहाँ पर देखिए कम्युनिटी है, यहाँ पर देखिए प्लीज़ चूज़ पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे बहुत सारे आपको कैटेगरीज मिल रहे हैं। यहाँ पर ये जो कम्युनिटी है ना, तो इसका मतलब कैटेगरी, मतलब किस कैटेगरी का प्रोडक्ट आप सेल करने वाले हो। मान लीजिए music, sounds, photography, post cards, audio books, बहुत सारे हैं। तो आप किस तरह का प्रोडक्ट सेल करने वाले हो वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर आप देख सकते हो ऐप्स एंड सॉफ्टवेयर है, तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ। आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से सेलेक्ट कीजिए। और उसके बाद कंट्री इंडिया है, और उसके बाद आपको सिंपली कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरह का आपको इंटरफियरेंस मिलेगा, पब्लिश योर फर्स्ट प्रोडक्ट। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस मिलते हैं। देखिए यहाँ पर क्लासिक है जो कि स्टार्ट सेलिंग टुडे है, और यहाँ पर देखिए प्री ऑर्डर्स है, sell before a release date, मतलब कोई प्रोडक्ट है आप लॉन्च करने जा रहे हो चार पाँच दिन बाद, तो उसकी प्री ऑर्डर्स ले सकते हो आज, आ, मतलब आप आज या फिर कल जो भी हो प्री ऑर्डर्स यहाँ से आप ले सकते हो। जैसे होता है ना, हम कभी कोई गेम या कोई सॉफ्टवेयर आने वाला हो तो उसको हम प्री बुक करते हैं, प्री ऑर्डर करते हैं, तो वैसा अगर आप कुछ करना चाहते हो तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो, या नहीं तो अगर आप मेंबरशिप प्लान रखना चाहते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेंबरशिप है, जो कि मंथली बेसिस पे हम जैसे अमेजॉन प्राइम का मेंबरशिप लेते हैं, जैसे हम नेटफ्लिक्स का लेते हैं, वैसा अगर आप कुछ रखना चाहते हो मेंबरशिप तो आप यहाँ पर से वो रख सकते हो। बट मैं यहाँ पर क्लासिक सेलेक्ट करूँगा, स्टार्ट सेलिंग टुडे, और यहाँ पर देखिए नेम, नेम ऑफ प्रोडक्ट है यहाँ पर, तो मैं तो यहाँ पर मैंने अपने प्रोडक्ट का नेम दे दिया है। और उस, और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो प्राइस जो कि डॉलर्स में है। अगर आप इसको चेंज करना चाहो तो यहाँ पर से आप चेंज कर सकते हो। मैं फिलहाल के लिए डॉलर में ही रहने देता हूँ। और जो प्राइस है यहाँ पर से आप प्राइस को आ, मतलब जितना भी आपका प्राइस है वो आप रख सकते हो। फिलहाल के लिए मैं यहाँ पर फाइव डॉलर्स ही रहने देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पर देखिए नेक्स्ट कस्टमाइज़ है, आ, तो चलिए मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। नेक्स्ट कस्टमाइज़ के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो व्हाट आर यू क्रिएटिंग, तो यहाँ पर ये देखिए मेरे प्रोडक्ट का नेम आ गया है और उसकी शॉर्ट डिस्क्रिप्शन आपको यहाँ पर देनी है, उसके बारे में डिस्क्रिप्शन देनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने डिस्क्रिप्शन में कुछ लिख दिया है आपको बताने के लिए। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो ये तरफ आपका जो प्रोडक्ट है उसका ओवरव्यू यहाँ पर आ रहा है। आप देख सकते हो कुछ इस तरह का आपका प्रोडक्ट लगने वाला है आपके स्टोर में। तो यहाँ पर से आप इसकी इमेज को भी वो कर सकते हो, मतलब अपलोड कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। यहाँ पर देखिए चूज़ फाइल, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप अपनी फाइल सेलेक्ट कीजिए। तो एस्ट्रा, यहाँ पर देखिए एस्ट्रा प्लगइन है, तो मैं यहाँ पर से एस्ट्रा को सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे मैंने सेलेक्ट किया, मतलब अपलोड किया, यहाँ पर देख सकते हो आप, यहाँ पर देखिए आपका जो प्रोडक्ट है वो ब्यूटीफुल लग रहा है, आप बनकर रेडी हो चुका है। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कॉल टू एक्शन है, मतलब आई वांट दिस है यहाँ पर। तो यहाँ पर से आप बाय दिस बिल लगा सकते हो, यहाँ पर से पे लगा सकते हो। तो यहाँ पर मैं बाय दिस लगा देता हूँ। समरी देना चाहो तो आप दे सकते हो, या यहाँ पर देखिए एडिशनल डिटेल्स अगर आप अपने प्रोडक्ट के बारे में देना चाहो जो कि यहाँ पर आएगा तो वो आप दे सकते हो। और यहाँ पर देख सकते हो कंटेंट, तो यहाँ पर आपको अपना कंटेंट अपलोड करना है, मतलब जो बंदा यहाँ पर परचेस करेगा तो उसे मिलेगा क्या, ये जो यहाँ पर से बाई करेगा ना तो उसको क्या मिलेगा, आपका प्रोडक्ट जो आप सेल करना चाहते हो वो आप यहाँ पर क्लिक करके अपलोड कर सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पर से अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर पे क्लिक कर देता हूँ और करने के बाद यहाँ पर से मैं अपना एस्ट्रा प्रो अपलोड कर देता हूँ। एस्ट्रा प्रो साइट्स ये मैंने अपलोड कर दिया। यहाँ पर आप देख सकते हो ये अपलोड हो रहा है। तो ये सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो प्राइसिंग है जो कि फाइव डॉलर है। यहाँ पर आप देख सकते हो एक ऑप्शन है यहाँ पर allow customers to pay what they want. अगर आप इसको एनेबल करते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपने अमाउंट दिया है फाइव डॉलर, तो वो फाइव डॉलर ऐसे ही रहेगा। उसके बाद allow customers to pay what they want, मतलब कस्टमर्स अगर कुछ बढ़ के भी पे करना चाहें तो वो आप पे कर सकते हैं, कम पे नहीं कर सकते। आपने अमाउंट दिया है फाइव डॉलर्स तो वो फाइव डॉलर मिनिमम पे करेंगे आपको। अगर उससे बढ़ के अगर यहाँ पर देख सकते हो सजेस्टेड में आप यहाँ पर लिख सकते हो टेन डॉलर्स, तो यहाँ पर देखिए फाइव डॉलर शो करेगा मिनिमम अमाउंट। अगर सजेस्टेड में आप जो लिखो वहाँ पर वो शो करेगा टेन डॉलर्स। तो अगर कस्टमर जो आपसे बाई कर रहा है उसको लगे कि टेन डॉलर्स वर्थ है इसके लिए, तो वो टेन डॉलर भी पे कर सकता है। तो ये आपकी चॉइस है, अगर आप इसको एनेबल करना चाहो तो कर सकते हो, या अगर आप एनेबल नहीं करना चाहते तो मर्ज़ी आपकी है, ना करें। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो वर्जन्स, वर्जन्स है तो जैसे वर्जन मतलब जैसे अपने एंड्रॉयड हो गया वन, एंड्रॉयड 5.1, 5.2, 10, सॉरी 10 चल रहा है अभी 10.12, तो आपके प्रोडक्ट का भी वर्जन है, जैसे गेम के वर्जन होते हैं वैसे अगर आप यहाँ पर देना चाहो ऐड वर्जन पर क्लिक करके तो आप दे सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो उसके बाद लिमिट प्रोडक्ट सेल सेल्स, यानी कि इस पर अगर आप क्लिक करोगे तो आपके प्रोडक्ट की एक लिमिट सेट होगी। 20 प्रोडक्ट सेल होने पे ये प्रोडक्ट मतलब आउट ऑफ स्टॉक हो जाए या आप लिमिट लगा सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो allow customers to choose a quantity, मतलब कितने क्वांटिटी में वो लेंगे। ऑब्वियसली ये एक डिजिटल प्रोडक्ट है तो यहाँ पे क्वांटिटी मैटर करती ही नहीं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो publicly show the number of sales on your product page, मतलब यहाँ पर देखिए ज़ीरो सेल्स है ना, यहाँ पर जैसे जैसे आपके सेल्स होंगे तो वो यहाँ पर आएगा। अगर आप इसको ऑफ करना चाहो तो ऑफ भी कर सकते हो। उसके बाद नीचे एक और ऑप्शन है, आपकी मर्जी है, ये वैट वगैरह कुछ होता है, अगर इसको ऐसे ही रहने दीजिए, एनेबल ना करें। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर सेव चेंजेस के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर पब्लिश पे क्लिक कर देना है। तो ये जो प्रोडक्ट है आपका सक्सेसफुली पब्लिश हो चुका है। ओके गाइस, तो अब आप यहाँ पर देख सकते हो शेयर योर प्रोडक्ट। तो दोस्तों यहाँ पर दो ऑप्शंस आपको मिलते हैं, एक है ओवरले और एक है एम्बेड। तो आप इसमें से कोई भी सेलेक्ट कर सकते हो, बट मैं आपको रिकमेंड करूँगा एम्बेड को सेलेक्ट कीजिए। अगर आप ओवर ओवरले को सेलेक्ट करते हो ना तो आपको बस एक बटन मिलेगा, सिंपली यहाँ पर शो कर रहा है देखो, इस तरह का एक बटन मिलेगा जो कि मतलब उतना आ, मतलब अच्छा प्रोफेशनल नहीं लगेगा। तो आपको यहाँ पर एम्बेड के ऊपर क्लिक करना है और जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपके सामने इसका प्रीव्यू बन के आ गया है। तो नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिए और स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर देखिए ये जो टेक्स्ट नज़र आ रहा है आपको इसको कॉपी कर लेना है। इसे आप कॉपी कर लीजिए और इस कोड को कॉपी कर लेने के बाद अब आपको आपके Blogger पे जाना है और यहाँ पर आपको एक आर्टिकल क्रिएट करना होगा। मतलब आपको अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड एक आर्टिकल यहाँ पे क्रिएट करना होगा, मतलब आपको बताना होगा कि क्या चीज़ आप सेल कर रहे हो। तो आपको एक प्रोडक्ट सॉरी आर्टिकल यहाँ पर क्रिएट कर लेना है। तो अभी के लिए मैं यहाँ पर आर्टिकल क्रिएट नहीं करूँगा। यहाँ पर देखिए मेरा एक आर्टिकल है, तो मैं इसी आर्टिकल में उस लिंक को पेस्ट करके आपको दिखाऊंगा कि ये कैसे सेल होता है। तो चलिए मैं इस आर्टिकल को ओपन कर लेता हूँ और आर्टिकल आर्टिकल को मैंने ओपन कर लिया। एग्जाम वेट, HTML में था, कंपस में मैं आ गया। तो कुछ इस तरह का मेरा यहाँ पर ये आर्टिकल है गाइस। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा जो आर्टिकल है वो ओपन हो चुका है, कुछ इस तरह का आर्टिकल है। तो अब मैं यहाँ पर उस प्रोडक्ट को यहाँ पर आ, आपके सामने यहाँ पर ऐड करके दिखाऊंगा। तो चलिए कहाँ पर, चलिए यहाँ पर हम ऐड करते हैं। ये मैंने स्पेस दे दिया। तो जहाँ पर भी आपको ऐड करना है वहाँ पर सिंपली आप कोई भी टेक्स्ट ऐड कर दीजिए। मान लीजिए ए ए ए ए, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने ऐड किया। आप कोई भी वर्ड्स वर्ड यहाँ पर इस तरह से ऐड कर सकते हो। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर इस वाले आइकॉन पे क्लिक करना है और यहाँ पर ये कंपोज वेब में होगा, आपको HTML पे जाना है और HTML पे जाने के बाद यहाँ पर आपको कहीं पर भी क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद C L R T F आपको प्रेस करना है और उसके बाद जो भी वर्ड आपने लिखा था, मैंने ए ए ए लिखा, तो यहाँ पर आपको एंटर टाइप करके एंटर कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो आपने लिखा था यहाँ पर आ जाएगा। तो सिंपली आपको इसे कॉपी कर लेना है और कॉपी कर लेने के बाद आपको सिंपली जो आपने अभी कॉपी किया था ना, मतलब जो जो आपने आ, उस कोड को कॉपी किया है उसे यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो ये मैंने पेस्ट कर दिया। उसके बाद आपको सिंपली अपडेट कर देना है गाइज। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपका आर्टिकल अपडेट हो चुका है। तो अब हम चलते हैं बैक और यहाँ पर से देखिए व्यू है, तो मैं अब इस आर्टिकल को व्यू करके देखता हूँ कि मैंने जो प्रोडक्ट ऐड किया है वो किस तरह से यहाँ पर शो कर रहा है। तो सिंपली मैंने व्यू के ऊपर क्लिक किया और ये मेरा आर्टिकल ओपन हो चुका है। अब मैं नीचे स्क्रॉल डाउन करके देखता हूँ मेरा जो प्रोडक्ट है वो एक्चुअल में ऐड हुआ है या नहीं। तो ये मैंने नीचे स्क्रॉल डाउन किया और यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस कितनी प्रोफेशनल तरीके से यहाँ पर मेरा प्रोडक्ट आ गया है। यहाँ पर आप देखिए मैंने जो प्रोडक्ट ऐड किया था, देखिए एस्ट्रा प्रो प्रीमियम थीम, और यहाँ पर देखिए ये जो मैंने डिस्क्रिप्शन लिखी वो आ गई है। और यहाँ पर आप देख सकते हो आपके आपका जो प्राइस है वो आ गया है। और यहाँ पर देखिए साइज़, आपके प्रोडक्ट का साइज़ भी आ गया है गाइज। और यहाँ पर आप देख सकते हो बाय दिस बटन भी आ गया है। तो जब भी कोई इस बाय दिस बटन पे क्लिक करेगा तो सीधा उसके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा और यहाँ पर से वो अपनी डिटेल भरकर इस प्रोडक्ट को परचेज कर सकता है गाइज। है ना दोस्तों, ये एक कमाल का इजी ऑप्शन जहां से आप अपने Blogger का यूज़ करके डिजिटल प्रोडक्ट्स को आप सेल कर सकते हो। गाइज ये जो मैंने आपको गमरोड बताया है दोस्तों, ये एक प्लेटफॉर्म है जहां पर आप अपने डिजिटल प्रोडक्ट को सेल कर सकते हो इजीली। ये एक फ्री प्लेटफॉर्म है गाइज, ये आपसे स्टार्टिंग में कुछ भी चार्ज नहीं करेगा। जब आप सेल करोगे, जब आपके वेबसाइट से कुछ सेल होगा तभी बहुत मिनिमम ये आपसे चार्ज करते हैं। तो इस तरह से आप इजीली फ्री में अपना blogger के ऊपर एक digital store क्रिएट कर सकते हो और आप अपने डिजिटल प्रोडक्ट्स को सेल कर सकते हो। तो मैंने आपको यहाँ पर सब कुछ प्रैक्टिकली बताया है कि step by step आपको क्या करना है, कैसे करना है, हर वो चीज़ मैंने आपको बताई है और मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इस वीडियो से आपकी हेल्प हुई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल पर नए हो, पहली बार आए हो तो मेक श्योर करेंगे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। सो या गाइस, मिलते हैं एक और अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then thanks lot for watching, bye bye.